ओम श्री वेंकटेश्वराय नमः। आज के वीडियो में कल रिलीज होने वाले 300 रुपीस के स्पेशल एंट्री दर्शन tickets के बारे में कुछ जानकारी आपको देनी है। साथ ही साथ ही कुछ डाउट्स जो भक्तों को आ रहे हैं एकादशी के दौरान, कौन से tickets रिलीज होंगे कौन से नहीं होंगे, उसके बारे में भी थोड़ी बहुत जानकारी आप तक पहुंचाने की कोशिश इस वीडियो में हम करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए पहले जान लेते हैं 300 रुपीज़ के स्पेशल एंट्री दर्शन tickets ऑनलाइन में दिसंबर मंथ के लिए कल रिलीज होने वाले हैं, यानी 25 सितंबर को सुबह 10 बजे रिलीज होंगे। ये सिर्फ दिसंबर फर्स्ट से लेकर दिसंबर 22 तक ही रिलीज होंगे। जो भक्त हमसे नए जुड़ रहे हैं उन्हें हम बता दें, एकादशी का पर्व दिसंबर 23 से लेकर जनवरी फर्स्ट यानी 10 दिन के लिए मनाया जाएगा। इसीलिए संस्थान दिसंबर 23 से लेकर जनवरी फर्स्ट एकादशी के tickets को होल्ड में रखा गया है। इसीलिए सिर्फ दिसंबर फर्स्ट से लेकर दिसंबर 22 तक के ही tickets कल रिलीज किए जाएंगे। बहुत लोग accommodation के बारे में भी पूछ रहे थे। अभी तक संस्थान के OFFICIAL WEBSITE में कोई भी अपडेट accommodation के रिलेटेड नहीं आया है, लेकिन जो संस्थान का हमेशा का शेड्यूल रहता है, दर्शन टिकट के नेक्स्ट डे ही सुबह 10 बजे accommodation रिलीज होता है। सबसे पहले Tirumala का रिलीज किया जाता है और उसके बाद दोपहर को tirupati का रिलीज किया जाता है। तो मोस्टली ट्वेंटी सिक्स को सुबह 10 बजे Tirumala का रिलीज किया जाएगा और दोपहर में tirupati का रिलीज किया जाएगा। यहाँ पे मैं क्लियर कर दूं, दर्शन टिकट का होना जरूरी नहीं है accommodation को बुक करने के लिए। बहुत सारे लोग बिना टिकट के भी दर्शन करते हैं, इसीलिए accommodation के लिए कोई दर्शन टिकट की आवश्यकता नहीं है। कल जो tickets रिलीज हो रहे हैं, बहुत जल्दी ये tickets खत्म होने की संभावना है, क्योंकि बहुत कम दिनों के लिए ऑनलाइन tickets को रिलीज किया जा रहा है। इन tickets को किस तरह से बुक किया जा सकता है, क्या क्या tips and tricks आपको फॉलो करनी है, सभी कुछ डिटेल्ड में मैंने वीडियो बनाया है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, एक बार ज़रूर चेक करें, क्योंकि यहाँ पर स्लॉट टाइम भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कुछ डाउट्स जो भक्तों को आ रहा है कि क्या ऑनलाइन tickets एकादशी के लिए रिलीज नहीं किए जाएंगे। तो यहाँ पे मैं बता दूं, ऐसा कभी हुआ नहीं है आज तक के हमारे एक्सपीरियंस में कि एकादशी के टाइम में ऑनलाइन tickets को नहीं रिलीज किया गया हो। जल्द ही एकादशी के लिए एक अपडेट ऑफिशियली आने की संभावना है। जैसे ही अपडेट आता है हमारे चैनल में सारे अपडेट्स पोस्ट कर दिए जाते हैं। यहाँ पे मैं एक और चीज क्लियर करना चाहती हूँ कि offline tickets को किसी भी दिन बंद नहीं किया जाता है, चाहे वो संडे हो, एकादशी हो या कोई भी पर्व हो। जो tickets को क्लोज किया जाता है वो है प्रिविलेज्ड दर्शन। जैसे कि ऑलरेडी हमने देखा है सीनियर सिटीजन्स के tickets फर्स्ट से लेकर ट्वेंटी सेकेंड तक ही रिलीज हुए हैं और आगे ये रिलीज नहीं होंगे। उसी तरह से इन्फेंट दर्शन को भी बंद कर दिया जाएगा ट्वेंटी थर्ड दिसंबर से जनवरी फर्स्ट तक। साथ ही अर्जित सेवा tickets को भी क्लोज कर दिया जाएगा, क्योंकि ये tickets होल्ड में रखे जाते हैं, कोई भी पर्व हो या ब्रह्म महोत्सव हो। बाकी ऑनलाइन थ्री हंड्रेड रुपीज के tickets, श्रीवानी ट्रस्ट tickets और offline tickets में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। यहाँ पर अंग प्रदक्षिणा tickets को भी सिर्फ 16 तारीख तक ही रिलीज किया गया है, वो इसलिए क्योंकि बहुत सारी तैयारियां करनी होती है एकादशी के दौरान।
और अंग प्रदक्षिणा के लिए बहुत सारे अरेंजमेंट्स करने पड़ते हैं, इसीलिए संस्थान सिक्सटीन्थ के बाद अंग प्रदक्षिणा के टिकट्स को नहीं रिलीज किया है इस बार दिसंबर महीने के लिए। जो भक्त बच्चों के साथ जा रहे हैं उन्हें बता दें कि 12 साल से कम उम्र के बच्चों का कोई टिकट नहीं होता है और जो बच्चे एक साल से कम उम्र के बच्चे हैं उन्हें डायरेक्ट एंट्री होती है सुपतम एंट्री से, लेकिन ये एंट्री भी दिसंबर ट्वेंटी थर्ड से लेकर जनवरी फर्स्ट तक बंद कर दी जाएगी। और आगे नवरात्रि ब्रह्म महोत्सव आने वाला है अक्टूबर महीने में, अक्टूबर 15 से लेकर अक्टूबर 23 तक, तब भी इन्फेंट दर्शन को बंद कर दिया जाता है और कोई भी वीआईपी ब्रेक दर्शन को कोई भी फेस्टिवल हो जैसे कि एकादशी या ब्रह्म महोत्सव कैंसिल कर दिया जाता है। तो वीआईपी ब्रेक दर्शन में लेटर्स को लेके जाने वाले भक्त इन डेट्स को ध्यान में रखें। आने वाले नवरात्रि ब्रह्म महोत्सव और एकादशी के दौरान आपके लेटर्स को एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। फिर से यहाँ दोहरा दूं, offline tickets में कोई भी दिक्कत नहीं आती है, चाहे कोई भी फेस्टिवल हो। कल 300 के टिकट्स बहुत जल्दी ख़त्म होने की संभावना है, तो पहले ही लॉगिन कर ले, बहुत पहले नहीं, पाँच मिनट पहले अगर आप लॉगिन करके रखते हैं तो आपको आसानी होती है। एक मोबाइल नंबर से मैक्सिमम छः लोगों का दर्शन टिकट बुक होता है, पर पर्सन 300 रुपीज़ का चार्ज होता है। यहाँ सिर्फ आधार कार्ड नंबर को ही एक्सेप्ट किया जाता है, पैन कार्ड अब अलाउ नहीं किया जा रहा है। एक दर्शन और दूसरे दर्शन के बीच में गैप 30 डेज का होना चाहिए, लेकिन सीनियर सिटीजन टिकट्स या सेवा टिकट्स अगर आप फिर से बुक करना चाहते हैं तो 90 डेज का गैप होना चाहिए। दर्शन टिकट को आप कैंसिल नहीं कर सकते हैं, ना ही आप इसे ट्रांसफर कर सकते हैं, यानी आपके बदले कोई और नहीं जा सकता है। यहाँ पे मैं बता दूं, सिर्फ accommodation को ही आप कैंसिल कर सकते हैं और वो भी दो दिन पहले अगर आप कैंसिल करते हैं तो पूरा रिफंड आपको मिल जाता है। accommodation के रिलेटेड कल मैं एक वीडियो बनाऊंगी जिसमें आपको विस्तार से नए सिस्टम्स के बारे में एक बार ज़रूर जानकारी दे दूंगी। जैसे ही कोई नया अपडेट आता है इस चैनल में आपको सारे अपडेट मिलते जाएंगे। कल के लिए पहले ही लॉगिन कर ले और सारे टिप्स एंड ट्रिक्स को फॉलो करें। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट सेक्शन में आपको मिल जाएगा। जो भक्त हमसे नए जुड़े हैं उन्हें बता दें कि offline tickets रोज मिलते हैं tirupati में। एकादशी के दौरान भी आपको offline tickets मिलेंगे। offline tickets को SSD यानी स्लॉटेड सर्वदर्शन टिकट्स कहा जाता है, क्योंकि इसमें एक स्लॉट दिया जाता है। आपको उस स्लॉट तक पहुंचना पड़ता है tirumala के मंदिर में। tirupati से tirumala घाट रोड के रास्ते होते हुए जाना पड़ता है। लगभग 40 मिनट का रास्ता है tirupati से Tirumala. Offline tickets free tickets है, इसमें कोई भी पैसा देने की ज़रूरत नहीं है। आपके पास बस आधार कार्ड होना चाहिए। एक पर्सन को एक ही टिकट मिलता है offline tickets, और सभी को लाइन में लगना पड़ता है। आप किसी और के बदले में offline tickets नहीं ले सकते हैं। सारे offline tickets सिर्फ tirupati में ही मिलते हैं। जो लोग offline tickets के द्वारा दर्शन करना चाहते हैं उन्हें बफर दो दिन एक्स्ट्रा लेके चलना पड़ता है, क्योंकि जरूरी नहीं है कि आपको उसी दिन के टिकट मिले, कभी-कभी नेक्स्ट डे अर्ली मॉर्निंग सुबह आठ बजे से पहले के भी स्लॉट्स मिलते हैं। तो इस बात की जानकारी रखकर ही आप offline tickets के साथ दर्शन की प्लानिंग करें। ये काउंटर सुबह तीन से चार बजे तक खुल जाते हैं और आधी रात से ही लोग लाइन में खड़े रहते हैं। अगर tirupati पहुंचने तक काउंटर्स बंद हो जाते हैं तो आपको tirupati में ही स्टे करना पड़ेगा। रात में बहुत सारे फ्री लॉकर फैसिलिटीज हैं। विष्णु निवासम जो कि tirupati रेलवे स्टेशन के सामने है और श्रीनिवासम कॉम्प्लेक्स जो कि tirupati आरटीसी बस स्टैंड के पास में है, वहाँ फ्री लॉकर्स फैसिलिटी है। साथ ही tirupati रेलवे स्टेशन में ही आपको क्लोक रूम की फैसिलिटीज़ है, वेटिंग रूम्स की भी फैसिलिटीज़ है। आप समझते हैं कौन-कौन से काउंटर्स में आपको offline tickets यानी SSD मिलते हैं। SSD tickets आपको विष्णु निवासम जो कि tirupati रेलवे स्टेशन के सामने वहाँ मिलता है, tirupati रेलवे स्टेशन के बैक साइड में गोविंद राजू सत्रम, और तीसरा काउंटर है श्रीनिवासम कॉम्प्लेक्स जो कि tirupati आरटीसी बस स्टैंड के पास में है। दो चल के जाने वाले मार्ग भी हैं, अलिपिरी मेट्टू मार्गम जिसके लिए आपको दिव्य दर्शन टोकन भूदेवी कॉम्प्लेक्स जो कि अलिपिरी टोल गेट के पास है वहां मिलता है। अलिपिरी मेट्टू मार्गम सुबह चार बजे से रात दस बजे तक खुला रहता है और भूदेवी कॉम्प्लेक्स सुबह दो बजे ही खुल जाता है, जहां पर आपको दिव्य दर्शन टोकन्स मिलते हैं। ये भी SSD की तरह ही फ्री दर्शन tickets है जो कि ऑफलाइन में मिलते हैं। आधार कार्ड मैंडेटरी है, एक पर्सन को एक ही टिकट मिलता है और सभी को लाइन में लगना पड़ता है। दूसरा चल के जाने वाला मार्ग है श्रीवारी मेट्टू मार्गम। यहाँ पर सुबह छह बजे से शाम छह बजे तक का टाइमिंग होता है और दिव्य दर्शन टिकट श्रीवारी मेट्टू मार्गम के लिए 1250th स्टेप पर मिलता है। यहाँ एक बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी जो सबको जानना बहुत ज्यादा जरूरी है, चाहे दिव्य दर्शन टिकट हो या स्लॉटेड सर्वदर्शन टिकट हो, सभी कुछ सेम ही है। बस जो लोग चल के जाने वाले मार्गों से जाते हैं वे टाइम बचाने के लिए दिव्य दर्शन टोकन्स को लेते हैं। अदरवाइज अगर आप दिव्य दर्शन टिकट लेकर घाट रोड के मार्ग से भगवान के दर्शन करने जाना चाहते हैं तो आप जा सकते हैं, इसमें कोई भी रोक टोक नहीं है। अगस्त से ही दिव्य दर्शन tickets को और स्लॉटेड सर्वदर्शन tickets को इक्वल कर दिया गया है, इसमें कोई भी डिफरेंस नहीं है। आप चाहें तो चल के जाने वाले मार्गों से बिना टिकट के जा सकते हैं, ऑनलाइन टिकट के जा सकते हैं या किसी भी टिकट के साथ जा सकते हैं, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। दोनों चल के जाने वाले मार्गों में एक कंडीशन है, सुबह पाँच बजे से दोपहर दो बजे तक ही बारह साल से कम उम्र के बच्चों को अलाउड है, बाकी टाइम सिर्फ बड़ों को अलाउड है। ये याद रखें, अगर आपके साथ छोटे बच्चे हैं जो बारह साल से कम उम्र के बच्चे हैं तो उन्हें टाइमिंग का खास ध्यान रखना है। अगर आपको SSD ticket नहीं मिलता है तो दिव्य दर्शन टिकट लेकर भी आप tirumala में भगवान के दर्शन कर सकते हैं। एक घंटे इधर उधर लेट भी होता है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। सारे offline tickets चाहे SSD हो या दिव्य दर्शन tickets, उस दिन का और नेक्स्ट डे अर्ली मॉर्निंग का कोटा खत्म होने तक ही काउंटर्स खुले रहते हैं, यानी ये first come first serve basis पे वर्क करता है। जैसे ही कोटा खत्म होता है काउंटर्स बंद हो जाते हैं। ज्यादातर रश पर डिपेंड करता है ये काउंटर्स कब तक खुले रहते हैं, तो जितनी जल्दी आप इन काउंटर्स तक पहुंचते हैं उतना संभावना बढ़ जाता है आपको tickets मिलने का। तो जो लोग offline tickets के थ्रू दर्शन करना चाहते हैं उन्हें दो दिन एक्स्ट्रा लेके चलना पड़ता है जर्नी को छोड़कर। tirumala में कोई भी प्राइवेट होटल्स नहीं है, लेकिन tirupati में बहुत सारे प्राइवेट होटल्स हैं।
अगर आपको गेस्ट हाउसेस TTD के नहीं मिल रहे हैं तो प्राइवेट होटल्स में भी रह के आप आराम से भगवान के दर्शन करने जा सकते हैं या फ्री लॉकर फैसिलिटी को भी यूज़ कर सकते हैं। बहुत सारे ऑप्शंस हैं। हड़बड़ में जर्नी और रिजर्वेशंस नहीं कराएं, दो दिन एक्स्ट्रा रखें offline tickets वाले भक्त, जिससे कि आराम से भगवान के दर्शन हो। ये बात मैं इसलिए बार बार दोहरा रही हूँ क्योंकि बहुत लोग बिना दर्शन के वापस चले जाते हैं, हड़बड़ में रिजर्वेशन कराते हैं। तो इस बार पूरी प्लानिंग के साथ आएँ, आपके दर्शन बहुत अच्छे से हो जाएंगे। और हाँ, थर्टी फर्स्ट दिसंबर जनवरी फर्स्ट को रश बहुत ज़्यादा होता है क्योंकि न्यू ईयर का टाइम है। बहुत सारे भक्त अपनी न्यू ईयर भगवान के सन्निधि में भगवान के साथ मनाना चाहते हैं, इसीलिए उस समय भी रश ज़्यादा होता है। तो इन सब की जानकारी रखें, अपडेट्स को फॉलो करते रहें। कोई भी नए अपडेट्स जैसे ही आते हैं हमारे चैनल में सारे अपडेट्स आपको मिलते जाते हैं। आशा करती हूँ ये वीडियो भी आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। ओम श्री वेंकटेश्वराय नमः।